पिछले कुछ दिनों या सालों से डॉलर की खबर भारत में खुब सुर्ख्यां पठोरती हैं। हम सुनते हैं कि डॉलर के मुकाबले रुपए की कीमत इतने पैसे या इतने रुपए गिर गई है। लेकिन इस सब में सबसे बड़ा सवाल ये है कि आखिर ये रुपया हर बार क्यों डॉलर के मुकाबले पीछे जा रहा है। हमारी जिन्दकी पर आखिर इसका कितना असर पड़ रहा है और क्या सिर्फ हमारी ही करंसी डॉलर से पिछट रही है। आज आपके इन सबी सवालों के जवाब हम आपको देंगे। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि इस समय डॉलर के मुकाबले दुनिया के मजबूत देशों की करंसी का क्या हाल है। इसमें हम दो आखड़े देखेंगे एक आखड़ा 5 साल पहले का है तो वहीं दूसरा आज का। वैसे तो ब्रिटिश पाउंड और स्विस फ्रैंक डॉलर के मुकाबले मजबूत हैं लेकिन बीते 5 सालों में इनकी मजबूती में कमी आई है। जहां ब्रिटिश पाउंड 0.76 प्रति डॉलर हुआ करता था तो वहीं अब इसका दाम 0.903 प्रति डॉलर हुगया है। वहीं स्विस फ्रैंक की बात करें तो एक समय ये 0.98 प्रति डॉलर हुआ करता था जो की अब बढ़कर 0.994 प्रति डॉलर हो चुगा है। वहीं यूरो की बात करें तो जो यूरो 5 साल पहले डॉलर से मजबूत हुआ करता था वो आज उसकी तुल्ना में अब कमजोर हो चुगा है। जहां 5 साल पहले यूरो की कीमत 0.85 प्रति डॉलर हुआ करती थी वहीं अब इसके दाम 1.03 प्रति डॉलर हो चुगे हैं। अगर बात करें Canadian डॉलर की तो 5 साल पहले जहां इसकी कीमत 1.28 प्रति डॉलर हुआ करती थी वही इसकी कीमत अब 1.37 प्रति डॉलर हो गई है Australian डॉलर की बात करें तो 1.30 प्रति डॉलर से बढ़ कर आज इसकी कीमत 1.58 प्रति डॉलर हो चुकी है Chinese युवान की बात करें तो 5 साल पहले जहां ये 6.62 प्रति डॉलर के रेट पर हुआ करता था तो वही अब इसकी कीमत 7.11 प्रति डॉलर हो गई है रशियन रुबल की बात करें तो जहां 5 साल पहले रशियन रुबल 57.45 प्रती डॉलर की रेट पर था तो वहीं अब इसकी कीमत 61.2 प्रती डॉलर हो गई है वहीं भारती रुपीज की बात करें तो जहां 5 साल पहले भारती रुपया 65.10 प्रती डॉलर हुआ करता था तो वहीं मौजूदा वक्त में इसकी कीमत 82.07 प्रती डॉलर हो गई है इस सब में सबसे खस्ता हाल है हमारा पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान पाकिस्तान की करनसी पाकिस्तानी रुपए की कीमत 103.300 से खट कर अब 221 रुपए प्रती डॉलर हो गई है और यही वज़य है कि पाकिस्तान में महंगाई अपने चरम पर है तो आपने देखा कि सिर्फ रुपया ही नहीं कई देशों की करनसी का भी यही हाल है लेकिन अब हम जानेंगे कि आखिर ऐसा क्यों होता है दरसल बदलते हालात ने पुरी दुनिया के उपर मंदी का जोखीम भड़ा गर दिया है अमेरिका में महंगाई 41 सालों के उच्च स्तर पर है इसे काबू करने के लिए फेडरल रिजर्व तेंसी से ब्यासदरे बढ़ा रहा है महंगाई की ताजा आकलों को देखने के बार अमेरिका में ब्यासदर में एक जटके में एक फीसदी की बढ़ोतरी की आशंग का तेज हो गई है अमेरिका में ब्यासदरे बढ़ने का फायदा डॉलर को मिल रहा है और इसी का असर है कि मंदी यानि रेसेशन के डर से विदेशी निवेशक उभरते बाजारों से पैसे निकाल रहे है और सुरक्षित इन्वेस्मेंट के तौर पर डॉलर खरीद रहे है इन बदलते हलात ने डॉलर को अप्रत्याशित तरीके से मजबूत किया है अब हम जानते हैं कि रुपए के गिरने से हमारी जिंदगी पर कितना असर पड़ता है रुपए के कमजोर होने से कई नुकसान होते है रुपए में गिरावट का मतलब अमेरिका में घूमना और पढ़ना महंगा होना है रुपय के कमजोर होने से लोगों का विदेश में घूमना फिरना भी महंगा हो जाएगा और लोगों को पहले के मुकाबले जादा रुपय खर्च करने पड़ेंगे रुपय कमजोर होने से आयात करना महंगा हो जाएगा तेल आयात करना हमारे लिए महंगा हो जाएगा और इसका असर ये होगा कि सबजी से लेकर रोज मर्रा की चीज़ें महंगी हो जाएंगी क्योंकि इनका ढूलाई खर्च बढ़ जाएगा ऐसा नहीं है कि रुप्या कमजोर होने से सिर्फ नुकसान होता है इसके कुछ फायदे भी हैं कमजोर रुप्या निर्यातिकों के लिए अच्छी खबर है इसकी बज़य यह है कि उन्हें विदेश में समान बेचने से आय होती है और उन्हें अपने उपाद की ज्याद अकीमत मिलती है